पूरे इतिहास में भारत की छवी लगातार बदर्टी रही है, क्योंकि इसकी सीमाई गट्ती बढ़ती रही है, और सलस्कृतियों के आपस में मिलने के बावजूद उनमें खीच दान चल दी रही है। छोटी छोटी रियासतों में बटे हुए लोगों के देश में तमाम मुश्किलों और फिर से उट घड़े होने की चाहत से गुजर कर भारत ने अपना सिर उठाया। अब पहली बार सामने आई पुरानी फिल्मों से अपिधिहास की सबसे कमाल की कहानियों में से एक की दुर्लक जहलक देख सकते हैं। ये ब्रिटिश सामराज्य का नगीना था जो आगे चलकर एक आजाद देश बना। पेश है भारत के बंगी की कहानि इंडिया इमाजिस। दराज। उन्नीस्वी सदी का आखरी दौर। भारतिय उपमाद्वीद की यात्रा कर रहे लेखक मार्क ट्वेन ने इस इलाके से प्रभावित होकर लिखा। भारत में ही मानवजाती पली बड़ी है। यहीं इनसानी बोली का जन्म हुआ है। इसे एतिहासिक गाधाओं और परंपराओं की दादी और परदादी कहा जा सकता है। मार्क ट्वेन ने पाँच हजार सालों में दिकसित हुए भारत की व्याख्या की थी। यह बात है उन्यसमी सबी की। भारत की आबादी बीस करोड से ज्यादा है। यह भारत लगातार बदलाव के दौर में है। अब यह ताकतवर मुगल सामराज्य द्वारा संगठित इलाका नहीं है। अपने सबसे अच्छे दौर में मुगल शासन उत्तर में अफगानिस्तान के पाड़ों से लेकर बारतिय उपमाद्वीब के सबसे दक्षनी छोर तक प्हला था। हाल ही में मिली इस रंगीन फिल्म को 1930 के दशक में फिल्माया गया था। यह 16 मिलिमीटर की कोड़करूम फिल्म है जिसे पुरी तरह हाई डिफिनिशन में बदल दिया गया है। यह मध्य कालीन भारत की एक जनक है जिसके ज्यादातर हिस्से पर मुगल राज करते थे। मुगलों का प्रभाव भारत के दक्षनी दूर दराज के इलागों तक कभी नहीं पहुँच पाया। यहां तक की मध्य भारत में भी उन्हें अपना अधिकार जताने के लिए स्थानिय रियासतों के सहयोग पर निर्भर रहना पड़ता था। पर उनकी विरासत आज के भारत में भी जिन्दा है जिसे देश भर में बने स्मारकों और इमारतों के बेमिसाल आकिटेक्चर में दिखा जा सकता है और इन स्मारकों में सबसे मशूर शानदार ताज महल है। सन 1648 में मुगल बादशा शाजहां की बेगम के मकبرे के तोर पर बना ताज महल महबत की निशानी के अलावा भी काफे कुछ है। दुनिया का ये अजूबा ऐसे भारत का प्रतीक है जो कई सदियों की उतार चलाव के बावजूद टिका रहा है और आज भी पहले की तरह ही शान से खड़ा है। ताज महल बनवाने वाले शाजहां के लफजों में इस जहां में ये इमारत उपर वाली की एहमियत बताने के लिए बनाई गई है। सन 1862 में आखरी मुगल बहादुर शाह सफर की मौट के साथ ही मुगल सल्दनत का अंध हो गया। इसके बाद राजनीतिक अस्थिर्ता के दौर में धेर सारी छोटी-छोटी रियासतों, पबीलों और समुदायों का जन्म हुआ। और शासन करने की ताकत में ऐसा खाली बनाया जिसे भरने में कोई काम्याब नहीं हुआ। सन 1903 ये भारत के कुछ सबसे पुरानी फिल्मे है। इन्हें अमेरिकन इंवेंटर और सिनमा के पाइनियर टॉमस आर्मैट ने फिल्माया है। इस समय तक भारत के लोगों पर विदेशी राज करते हैं, जिसका केंडर आधी दुल्या के पार यूरोप के एक टापू पर है। अंग्रेज पहली बार सन 1608 में भारत आये थे। वो यहां ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी के तौर पर आये थे। शुरू में वो लुग यहां पर केवल ब्यापार करने के उद्देश्य से आये थे। और फिर समय के साथ साथ उनका उद्देश्य बतला, उनकी इच्छाएं बढ़ी और उनकी राजनैतिक आकांशाएं सामने आई। दूसरा दिल्ली दरबार। यह ब्रिटिश लौड करजन की अगवाई में हो रहे समारह के द्रश्य हैं, जो इससे पहले कभी प्रसारित नहीं हुए। यह ब्रिटिश लोगों द्वारा भारत में सैनिक शप्ति का अब तक्ता सबसे बड़ा प्रदर्शन है। भारत में संसाधनों की भरमार है। ततकालिन ब्रिटिश मुनार्ख क्वीन विक्टोरिया ने कहा। इस गोशना का उदेश ये जताना है कि वो सब को साथ लेकर राज करना चाहती है। लेकिन दराज जो इस कोलोनियल ताकत का नया नाम है अब दोबारा कभी भी भारत के लोगों पर भरोसा करने के लिए तयार नहीं है। प्रिटिश राज की सामाजिक और आर्थिक नीतियां हर कीमत पर भारत के लोगों को विदेशियों की सत्ता में लाने के लिए बनी थी। उन्हें डर है कि परिवर्तन सामाजिक उधल पुधल को जन्म दे सकता है जिससे एक बार फिर समट ठारा सो सत्तावन जैसे हालात पैदा हो सकते हैं। बीसमी सदी की शुरुआत ये ब्रिटिश भारत के पश्चिमी हिस्से की बीकानेर रियासत का लालगण पैलिस है। ये इंपिरियल वार कैबिनेट में अकेले गएर प्रिटिश प्रतिनिधी महराजा गंगा सिंग के पोती के शाही विभा का अवसर है। ये चमक दमक एक शानों शौकत वाली ट्रडिशनल वाइफ स्टाइल की जलग दिखलाती है। लेकिन ये सिर्फ उपरी दिखावा है। अब भारत पर अंग्रेजों का राज है। और ये तो प्रशासनिक सिस्टम्स में मटा हुआ है। भारत के साथ पिसदी हिस्टों पर अंग्रेजों की हुकूमत चलती है। बाकी का 40 पिसदी हिस्सा रजवालों का है, जिनने अंग्रेजों के साथ संझोते कर लिये है। कूइन विक्टोरिया त्वारा प्रिटिश राज की गोशना के महज पांच गशक बाद, भारत की असली राजनीतिक सत्ता रजवानों के हाथ से निकल गई है इनके पास बस घटी हुई ताकत की यादे ही बची है ये हैदराबाद की एक रियासत से मिले बाग के शिकार के द्रश्य है ये मुश्किल से देखने बाले विजुल्स औरिजिनल कला में है और इन्हें दर्शनी भारत में कॉंगारा कलान नाम के जंगल में फिल्माया गया है स्थानिय राजा और अंग्रेज साथ मिलकर शिकार करते हैं ये हाथियों पर शिकार के लिए निकलते हैं और उनके साथ ट्रेंड शिकारियों और हत्यारों से लेस सेनिकों की एक फौज होती है ये लोग घेरा बनाकर शिकार करते हैं इसमें जोखिम कम होता है और देखने वालों को मज़ा आता है मौजूदा बिहार की एक रियासत बनेली के राजा के शब्दों में इसमें शिकार इस तरह किया जाता था जंगलों में बागों को लुभाने के लिए बैस के पचड़े बांध दिये गए बाग के छिपे होने की जगह को घेरने के लिए लगबग पच्चास हाथी भेजे गए फिर घेरा तयार हो जाने पर दो हाथियों को उस घेरे में जाकर बाग को छिपने की जगह से निकालने का हुक्म दिया गया हाथियों के करीब आने पर बाग बार बार उस्से में हमला करता था शुरू में ये बहुत रोमान चक था लेकिन फिर बाग ठक कर लेट गया रोज इस तरह के दो या तीन गेरों के साथ मैंने सेक्ण बागों का शिपार देखा है बीसमी सदी में बाग का शिपार ब्रिटिश राज का प्रतीक बना रहा ब्रिटिश राज ने महाराजाओं को ऐसे समझाते करने के लिए मजबूर कर दिया है जिससे उनके ज्यादातर अधिकार खत्म हो गए ज्यादातर रजवारों को अपने दर्वार में तैनात ब्रिटिश रेजिडेंट के दखल को जहिलना पड़ता है इदर राज ने भारती राजाओं की राजनी तिक आर्थिक और सैनिक ताकत खत्म कर दी और देखने में ऐसा लग सकता है कि बागों की तरह रियासतों के राजा भी बहुत ताकतवर है लेकिन पीसमी सबी की शुरुआत तक इनकी स्थिती बहुत कमजोर हो चुकी है 12 दिसंबर 1911 दिल्ली दर्वार शुरुआती फिल्म डॉक्यूमेंटरी बनाने वालों में से एक चार्ल्स अर्बन ने किनिमा कलर नाम की एक नई टेकनोलोजी का इस्तिमाल किया उन्होंने डाई घंटे की फिल्म बनाई जिसका नाम था इस फिल्म में तीसरे दिल्ली दर्वार के नजारे हैं जो ब्रिटिश समराथ जॉज दफिफ्ट के राज्या भिशेक के समय होने वाला एक सैनिक समारो है इस समारो में सबसे एहम मौजूदगी समराथ और उनकी पत्नी मेरी की है और इने भारत का एंपरर और एंपरेस घोशिद किया गया लेकिन ये इस समारो में होने वाली अकेली महत्वपूर घोशना नहीं है ब्रिटिश भारत की राजधानी अब कैलकटा से हटा कर दिल्ली लाई जाने वाली है राजधानी को कैलकटा से दिल्ली लाई जाने के प्रस्ताव पत्र में भारत के वाइस रोयल लॉड हाडिंग ने लिखा ये काफी समय से एक गंभीर असंगती मानी जाती है कि ब्रिटिश लोग अपने भारतिय इलाके के सबसे पूर्वी छोर परस्थित शहर कैलकटा से इस देश पर शासन करते हैं लेकिन कैलकटा से राजधानी हटानी की यही एक वज़े नहीं थी सन 1905 में बंगार के बटवारे के बाद ये इलाका ब्रिटिश राज के राश्रवादी विरोडियों का केंदर बन गया था सन 1911 के दरबार में समराच जौज दर फिफ्ट द्वारा आपचारिक रूप से दिल्ली को राजधानी गोशित करने के साथ ही ये बात पक्की हो गई अब दराज का एक नया यूग शुरू होने वाला है 1930 का दशक दिल्ली ये नए निर्मानों से सजी राजधानी के सबसे शुरुवाती द्रश्य है जिसे ये रूप दिया है ब्रिटिश आर्किटेक्ट एडविल लट्येंज ने इसे डिजाइन करने और बनाने में 20 साल से भी ज्यादा लगा और ये ब्रिटिश सामराज्य की सब्ता के एक नए अध्याय का प्रतीख है इसके बीचों बीच शांदार वाइसरोयज हाउस है जो आगे चलकर स्वतन्त्र भारत में राश्ट्रवती का निवास बनेगा हिस्टोरियन मालविका सिंग और रत्रांग्शू मुखरजी ने अपनी किताब निव डिली मेकिंग ऑफ अ कैपिटल में बताया है कि लट्टिंज ने कितनी बारेकी से काम किया था उन्होंने इंडिन ट्रेडिशन्स का बखूभी अध्यान किया, हासियतों और प्रद्धिगों की भोज की, स्थानिय निर्मां सामग्री की डारेक्ट्री तैयार की, धार्मिक और सेकुलर तोनों तरह की कला और कारिगरी की खासियतों को जमा किया और इन सब को आपस में मिला कर एक हाइब्रिड स्टाई बनाने की कोशिश की एक नई शांदार राजधानी का निर्मार ब्रिटिश राज की सामराज्यवादी सत्ता के सबसे अच्छे दौर का प्रतीक बन गया भारत अब धीरे धीरे लेकिन दगातार बदलने लगा है जिसे अंग्रेजों ने भारत पर अपनी हुकूमत के सबसे अच्छे दौर में सन 1889 में बनवाया था बंगाल के न्यू जल्पाई गुडी और दारजलिंग को जोडने वाली ये ट्रेन ब्रिटिश हुकूमत की बज़ा से आए बदलावों को दिखाती है 1930 के दशक तक बंगाल के धंडे पहाडी इलाकों में बसे दारजलिंग जैसे छोटे छोटे शहर गर्मी से बज़ने के लिए अंग्रेजों के लिए जन्नत बन गए थे अब अंग्रेजों के लिए भारत ही इनका धर है और ये इसे आदुनिक बनाकर इसका विकास करना चाहते हैं ब्रिटिश राज अपने साथ वेस्टरन एडुकेशन, मौडरन मेडिसिन, एक्रीकल्चरल और इंडस्ट्रिल टेकनोलोजीज भी लेकर आया दारजिनिंग जैसी जगों पर अंग्रेजों ने अमिट छाप छोड़ी ब्रिटिश राज द्वारा स्थापिच चाय बगानों ने आगे चल कर भारत को दुनिया के सबसे बड़े डी प्रोडूसर्स में से एक बनाने की बनियात रखी इसके बावजूद ये सवाल उड़ता है कि क्या आधुनिक सुधारों ने सचमुच भारतियों की जिन्दगी को बेहतर बनाया है इस समय तक भारत के लोग ब्रिटिश सत्ता के अधीन रहते हैं ब्रिटिश राज में सरकार में उनकी भागिदारी ना के बराबर है और ये आर्थिक और सामाजिक रूप से बहुत पिछडी हुई हालत में है हिस्टोरियन आयरा क्राइन ने लिखा है अपने शुरुआती दोर में ही ब्रिटिश राज ने भारतिय उप महाद्वीक में विकास के नए तौर तरीके स्थापित किये जिससे इंगलिंड तीजी से प्रगती कर पाया और वहां के लोग संपन्न हुए और क्लाइन का एक सवाल है फिर वेस्टन प्रोग्राम्स की काम्याबी ज्यादा बड़े पैमाने पर नजर क्यों नहीं आई और एकॉनमिक डिवलपमेंट की पॉलिसीज ने बीस्वी सदी के मद्धे तक भारत के ज्यादातर लोगों को गरीबी रेखा के नीचे कैसे पहुँचा दिया जहां लोग मुश्किल से अपना पेट भर बाते हैं बीस्वी सदी के आगे बढ़ने के साथ ही अब तमाम भारतिय लोग गरीब से लेकर अमीर तक ये सवाल पूछने लगे हैं अपनी दोस्त को लिखे एक पत्र में मैसूर रियासत के दीवान या प्रधान मंत्री सर मिर्जा इसमाईल ने लिखा मैं बढ़िया शिक्षा और हायर पूस्त के साथ खुशकिसमत लोगों में से एक हूँ लेकिन कई बार मुझे बहुत मेराशा होती है मेरे स्टेटर्स और मेरी काम्यावियों के बावजूद लगभग सभी ब्रिटिश लोग मुझे अब भी अपने से नीचा समझते हैं वो ये नहीं समझ पाते कि वो जिस भारत की बात करते हैं वो ब्रिटिश लोगों की बनाई हुई चीज है और उनके जाने के बाद वो ज्यादा में तक नहीं चलेगी भारत में लोगों का विचार फिर से बदलने लगा है और इस बार वो अपने शासन पर विचार कर रहे हैं इसने गांधी जी जैसे जाने माने नेताओं के लिए पूरे देश में स्वतंत्रता आंदोलन की शुरुआत करने के लिए जमीन तयार कर दी और एक बार शुरू होने पर इस आंदोलन को रोकना मुश्किल साबित होगा इस बीच बिटिश सामराज्य आधुने काल में सबसे हिंसक आंदोलन से गुजरने वाला है बिश्मी सदी का शुरुआती दौर बिटिश हुकूमत एक बड़ी सामराज्य वादी शक्ति है और भारत इस सामराज्य के सबसे एहम नगीनों में से एक है लेकिन यहाँ अब अशानती है और ये तीन दश्कों से पनप रही है उन्नीसमी सदी के आखरी वर्षों में यहाँ की अशानती में राष्ट्रिय चेतना को जन्म दिया और आखिरकार इससे इंडियन नैशनल कॉंग्रिस यानि भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रिस के गठन की बन्याद पड़ी इस संगठन का विजार सबसे पहले एक अंग्रेज नाकरिक आलन ओक्टीविन हूँ में रखा था लेकिन कॉंग्रिस भारतिय नेत्रत वाला एक राजनीतिक संगठन है जो ब्रिटिश राजनी भारतियों की समस्याओं का समाधान चाहता है सन 1914 में ये भारत में ब्रिटिश राज के सबसे जबरदस्ट राजनीतिक विरोधी के रूप में पनपा लेकिन अब जंग की दस्तक सुनाई दे रही है जुलाई सन 1914 से नवंबर सन 1918 तक पूरे योरोप में जबरदस्ट लड़ाई छिड़ी रही जिसमें सामराज जबादी ताकतों के साथ साथ उनकी रियासतों ने भी भागिदारी की ब्रिटिन, फ्रांस और रूस ने एक गठबंधन बनाया जिसमें बाद में अमेरिका, जापान और अन्य देश भी शामिल हो गए इन्होंने साथ मिलकर जर्मनी और आस्ट्रिया हंगरी का सामना किया ब्रिटिश भारत ने भारतिय सेना को जंग में उतारा दुनिया में किसी उपनिवेश की सबसे बड़ी वॉलेंटिर आर्मी में यहांके बारा लाख सत्तर हजार सैनिक शामिल हुए इस विश्व युद्ध में ब्रिटिश और भारतिय सेना साथ मिलकर लड़ रही है शौरे का सब्मान करने में ब्रिटिश और भारतिय सैनिकों के बीच कोई बेधभाव नहीं किया गया पंद्रह भारतियों को विक्टोरिया क्रॉस दिया गया सिर्फ ब्रिटिश लोगों को दिया जाने वाला ये सब्मान प्राप्त करने वाले ये पहले भारतिय थे लगभग 75,000 भारतिय सैनिक मारे गए और इन में से कईयों ने विदेशी जमीन पर दम तोड़ा और लाखों सैनिक घायल हुए दिसंबर सन 1917, जरूसलम ये ब्रिटिश जनरल एड्मन एलन बी द्वारा डूम ओफ रॉक पर सम्मान व्यक्त करने के दुरलब रिश्य है इनके साथ भारतिय घुरसवार सेना और लैंसल्स के चार डिविजिन्स है भारतिय सेना फिलिस्तीन से तुर्कों को बाहर निकालने में काम्याबी का जश्न मना रही है नवंबर सन 1918 तक जरूमनी ने समर्पन कर दिया और जंग खत्म हो गई लेकिन कोई भी इस से सही सलामत नहीं बचा है इस विश्व युद्ध ने जीतने वाले को भी उतना ही नुकसान पहँचाया है जितना हारने वाले को ब्रिटिश सामराज्य को भी अपने देश में भारी नुकसान जेलना पड़ा है सन 1925 ग्रेट ब्रिटिन इन अनोखी फिल्म आर्काइव्ज में बायो कलर नाम की एक खास टेक्नोलोजी का इस्तिमाल हुआ है क्लॉड फ्रीस ग्रीन ने जंग के बाद ब्रिटिन की स्थिति को दिखाने के लिए बायो कलर का इस्तिमाल किया लंबी और बेरहम लडाई में सैनिक रूप से काम्याब रहने के बावजूद ब्रिटिन अब आर्थिक मुश्किलों का सामना कर रहा है ब्रिटिन को सूपर पावर बनाने वाली और योगी क्रांती अब धीमी बढ़ रही है संबन्द लोग और धनी होते जा रहे हैं और खरीम लोग और भटे हाल जिससे उचबर्ग और कामगारों के बीच फर्ग बढ़ता जा रहा है सन 1926 में यानि पहले विश्मियुद्ग के खत्म होने के एक दश्यक के अंदर ब्रिटन, कारखानों, कोईलाखादानों, बस, रेल और बंदरगाओं में काम करने वालों और बिजली और गैस के कामगारों की दस दिनों की आम हरताल से ढप पड़ गया प्रशासम ने इस आम हरताल को तो खत्म करवा दिया, लेकिन ये प्रिटिश सामनाजी के लिए आगे आने वाले मुश्किल हालात का पहला संगेत है इस बीच, प्रथम विश्मियुद्ग के बाद के भारत में भी एक नई असंतुष्टी पन अप रही है जंग शुरू होने पर भारत के रजवारों के साथ साथ, ज़्यादा तर जनता ने लड़ाई में ब्रिटिन का साथ दिया था भारतिय सैनिक अपनी मर्जी से अंग्रेजों के लिए लड़े थे, और रियासतों ने युद्ध के लिए अपने खजाने खोल दिये थे ब्रिटिश अखबार ड़ टाइम्स के मताबिक, भारत में जिस उत्साह से युद्ध में मदद की है, उसकी एकता और समरपड ने ब्रिटिन को खुश कर दिया है भारत में अंग्रेजों का विरोध करने वाले लोगों ने भी इस उम्मीद में युद्ध के समय अपना रुख नर्म कर लिया कि शायद लड़ाई में मदद के बदले अंग्रेज उन्हें आजाद कर दे विश्वियुद्ध खत्म होने के महज एक साल बाद ऐसा लगने लगा कि ये जल्दी ही होने वाला है सन उन्नीस सो उन्नीस में अंग्रेजों ने गवर्मेंट आफ इंडिया एक्ट पारिद किया इस कानुन से सरकार में भारतियों की भागीदारी बढ़ गई इससे पार्लियमेंट में दो हाउसेज की शुरुआत हुई और स्टेट गवर्मेंट में कई एहम पद भारतियों को दे दिये गए लेकिन ये सिर्फ एक दिखावा है सेंट्रल गवर्मेंट अब भी अंग्रेजों के नियंतरन में है रियासतों में भी टैक्स और लॉयन ओर्डर जैसे एहम पदों पर अंग्रेज ही है और फिर वक्त ने करवट ली इस बार भारत का विचार एक अहिंसक आंदोलन से पैदा हुआ जो भारत के लोगों को आजादी की रहा पर ले जाने वाला है ये भारतिय स्वतंतरता संग्राम के सबसे जाने माने नेता और सामराज्यवादी ब्रिटिश राज के लिए सबसे बड़े खत्रों में से एक मोहंदास करमचंद गान्धी के खास द्रिश्य है इन्होंने रंग भेदी मुल्क साउथ आफरिका में दो दशकों तक बगालत की है जन्वरी सन 1915 में ये भारत लोटे साउथ आफरिका में रंग भेद के अनुभव ने इन्हें स्वराज के लिए आंदोलन करने की प्रेरणा दी भारत की आजादी के इस पहले आवान ने सिर्फ उच वर्गों को ही नहीं बल्कि हर वर्ग के भारतियों को आकरशित किया सन 1920 तक गान्धी ने भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रिस का नेत्रत्व समाल लिया और ये ब्रिटन में बनी चीजों के बहिश्टार जैसी सविने अवग्या जैसे आंदोलनों की अगवाई करने लगे सम्मान से लोग गान्धी को महात्मा कहते हैं और इन्होंने अहिंसक विरोध की शुरुआत की ये लगातार विरोध और अपने मत पर कायम रहने का ऐसा तरीका था जो आजादी की लड़ाई में बिलकुल नया था अन्य राष्ट्रिय नेताओं के साथ गान ही भी भारत के विचार में सबसे जबरदस्ट बदलाव की प्रिरणा देने वाले लोगों में से थे ये एक स्वतंत्र और डिमोकर्टिक नेशन का विचार था जिस पर यहां के लोग जमोकरसी में शासन करें मैं खुद को सिपाही मानता हूँ, शान्ती का एक सिपाही भारत की पवित्र नदी, गंगा, जो हमारी पहचान है ये एक राष्ट्रिया पहचान है, जो आदुनिक 20 सदी में काफी सशक्त हो रही है लगभग 2 सदी की गुलामी के बाद कुछ स्वतंत्रता सेनानी, राजनितिक बातचीत जैसे अहिंसत तरीके अपनाना चाहते हैं लेकिन भगत सिंग और चंदरशेखर आजाद जैसे कुछ लोगों ने अंग्रेजों से लगने के लिए हतियार उठा लिये अंग्रेजों ने बड़ी बेरहमी से इसे दबा दिया सन 1930 में कॉंग्रेस ने सन 1882 के उस दमनकारी खानून के खिलाफ आंदोलन शुरू किया जिसमें नमक बनाने और बेचने पर भारी टैक्स लेने का प्रावधान था मार्च सन 1930 के अपने एक पत्र में गांधी ने वाइस रॉयल लॉड अविन को लिखा कि ये आपनिवेशिक सत्ता का एक कड़ा कानून है और भारतिये लोगों पर इसका बहुत बुरा असर पढ़ रहा है हाला कि मैं भारत में ब्रेटिश शासन को एक अभिशाप मानता हूँ लेकिन मैं अंग्रेजों को दुनिया के बाकी लोगों से बुरा नहीं मानता और मैं ब्रेटिश शासन को अभिशाप इसलिए मानता हूँ क्योंकि इसने लगतार शोशन वाली एक व्यवस्था और ऐसे खर्चीले सैनिक और नागरिक प्रशासन के जरिये करूनों भारतियों को बढ़ाल कर दिया है जिसका खर्च ये देश नहीं उठा सकता है इसने राजनितिक रूप से हमें अंग्रेजम का हुलाम बना दिया है इ हम कायर असहाय लोगों का देश बन कर रह गये हैं। की अगवाई करेंगे। लॉड अविन को लिखे गए अपने पत्र के अंत में उन्होंने बातचीत का प्रस्ताव रखा। मैं जानता हूँ कि आप मुझे गिरफतार करके मेरी कोशिश को नाकाम कर सकते हैं। लेकिन मेरे बाद हजारों लोग अनुशासित धंसे ये काम करने को तयार रहेंगे। और नमक कानून का उलनंगन करके वो उस कानून की सजा पाने के लिए तयार रहेंगे जिसे कभी कानून के किताब में दर्ज ही नहीं होना चाहिए था। मैं आपको बेवज़ा मुझे में नहीं डालना चाहता। अगर आप इस मुद्दे पर मुझे से आगे बातचीत करना चाहते हैं और इस पत्र को प्रकाशित नहीं होने देना चाहते हैं तो आपका टेलिग्राम मिलते ही मैं इसे रोब दूगा। अविन ने इसका कोई जवाब नहीं दिया। इसकी बजाए उसने गांधी को गिरफ़तार करने का हुक्म दिया। लेकिन इससे बिना डरे गांधी जी ने जील में अन्शन शिरू कर दिया। विरूद के ऐसे अनोखे तरीखों ने गांधी जी की महात्मा वाली छवी और भारत की जनता पर उनकी पकड़ को और मजबूत कर दिया। अक्टूबर सन 1931 ग्रेट ब्रिटिन गांधी लंदन पहुचे और ब्रिटिन की जनता उनसे बहुत सम्मान से मिली। लेकिन ब्रिटिश हुकूमत को अपने पक्ष में करना इतना आसान नहीं है। उस साल फरवरी में जाने माने राज ने था और आगे चलकर ब्रिटिन के प्रधान मंत्री बनने वाले विल्स्टन चर्चिल ने गांधी के बारे में लिखा। मिस्टर गांधी को देखकर मुझे बहुत घिनाई। ये मिडिल टेंपल के एहसान फरमोश वकील है। और अब पूरप के फकीर की तरह आधे कपले में ये किंग एम्परियर के रेप्रेजन्टेटिव से बराबरी पर बाच्चीत करने के लिए वाइस रीगल पैलिस की सीड़ियों पर चड़ रहे हैं। लेकिन गांधी जी की दिल्चस्पी सिर्फ ब्रिटिश राज की नीव हिलाने में नहीं है। आजाद भारत के इनके सपने में ये भी शामिल है कि यहां के लोग अपने आपको पहचाने और अपनी सबसे पुरानी सामाजिक बुराईयों को दूर करें। पहले विश्वियुद के बाद के दौर में भारत में ब्रिटिश राज। गांधी जैसे नेताओं की अगवाई में यहां के लोगों में देश भक्ती की लहर तौड रही है। गांधी ने भारत के लोगों को सिर्फ ब्रिटिश रासन से आजादी के लिए लड़ने की ही प्रिरना नहीं दी। उन्होंने उन्हें जाती, नसल, धर्म और लिंग्य के बेदभाव से भी लड़ने को कहा। सन 1932, ब्रिटिश भारत में दिल्ली से महज 160 किलोमिटर पूरब में स्थित मुरादाबाद। यह यहां के उस दलित समुदाय के लोगों के कुछ दुरलब नजारे हैं, जो हिंदू समाज में सबसे नीचे माने जाते हैं। ब्रिटिश भारत में दलित बहुत भटे हाली में रहते हैं, इनकी बस्तियां सबसे अलग धलग होती हैं, और इन्हें ऐसे काम दिये जाते हैं, जो हिंदू धर्म गरंधों के अनुसार अशुद्ध हैं। हिंदू समाज को नहीं मानने वाले पश्चिमी शासकों के होने के बावजूद, प्रिटिश राज के दौरान भी भारतिय समाज में छुआ छूट जैसी बुराईयां मौजूद हैं। गांधी जी का मानना है कि अगर भारत को आगे बढ़ना है, तो छुआ छूट जैसी बुराईयों को खत्म होना चाहिए। इन्होंने दलित समुदाय को एक नया नाम दिया, हरी जन्द, यानि ईश्वर के लोग। इसके साथ ही इन्होंने दलित समुदाय के लोगों के साथ खाने, मिलने जुनने और प्राथना करने जैसे सारवजनिक रूप से दिखाई दिने वाले कामों की मदद से लोगों को समझाने की कोशिश की। गांधी जी का मानना है। अगर मेरा पुनरजन्म हो तो मुझे दलित के रूप में पैदा होना चाहिए ताकि मैं उनके दुख, उनकी तकलीफों और उनकी मुश्किलों को समझ सकूँ और शायद इसके मुझे खुद को और उन सब को उनकी बुरी हालत से आजाद कराने की प्रेना मिलेगी। ये उत्तर भारत में इलाहाबाद के नजारे हैं, तीन पवित्र नदियों, गंगा, यमुना और पौरानिक सरस्वती के संगम पर बसा ये शहर हमेशा से आजादी की लडाई का केंद्र रहा है। इस शहर ने स्वतंतरता आंदोलन के शुरुआती दिन देखे हैं, जब मोती लाल नहरू जैसे नरम पंथी मेदाओं ने अपनी भारतिय पहचान कायम करने शुरू की थी। ये मोती लाल नहरू के पुत्र जबाहर लाल नहरू का जन्मस्थान भी है, जो आगे चल कर आजाद भारत के पहले प्रधान मंत्री बनेंगे। जबाहर लाल नहरू राष्ट्रिय चेतना की एक लहर की अगवाई करते हैं। गांधी जी की तरह इन्होंने भी पश्चिम में वकालत की पढ़ाई की है, ये भारत की आजादी के पक्के इरादे के साथ अपने देश लोटे हैं। गांधी जी की तरह ये भी बुद्धी जीवी होने के साथ साथ लोगप्रिय जननेता भी हैं। और इन्होंने भी बारतिय जनता के बीज अपनी मजबूत जगह बना ली है। अपनी मशूर एतिहासिक किताब डिसकवरी आफ इंडिया में इन्होंने अपने देश के बारे में लिखा। बार बार विदेशी हुकूमत पे रहने के बावजूद कोई इसके जोश को खत्म नहीं कर पाया। और आज भले ही एक विजेता के हाथों का खिलोना बना हूँ अलग रहा हूँ। लेकिन अब भी इसने हार नहीं मानी है। और इसका उत्सा कायम है। ये एक मित, विचार और सपना है। लेकिन साथ ही ये बहुत वास्तविक और जीवन्त भी है। नहरू और उनके पॉलिटिकल मेंटोर गांधी ने आजाद और सेकिलर इंडिया का विचार सामने रखा। जिसमें हर नागरिक को बेसिक हुमन राइट्स की गारंटी होगी। डिसकवरी आफ इंडिया में नहरू ने लिखा। इंसानियत का सबसे अच्छा और सबसे बढ़िया तोफा किसी एक नसल या देश का एक अधिकार कभी नहीं हो सकता है। इसे सीमाओं में नहीं बांधा जा सकता और ना ही इसे किसी कंजूस का जमीन में गड़ा खजाना माना जा सकता है। दांधी और नेरू जैसे नेताओं ने ऐसे भारत का सपना देखा जहां सभी भारतिय बिना किसी सांस्कृतिक और धार्मिक भेदभाव के मिल जुल कर रहें लेकिन सबकी राय ऐसी नहीं है दिसंबर सन 1930 में औल इंडिया मुस्लिम लीग के प्रेजिडेंट मुहमद इकबाल ने एक बिलकुल नया विचार पेश किया भारत विभिन नसल के लोगों का देश है जो अलग-अलग भाशाएं बोलते हैं और जिनके धर्म भी अलग-अलग है उनका व्यवहार किसी एक नसल चेतना से तै नहीं होता भारत के सामपरदाईग समूहों की वास्तविक्ता को स्विकारे बिना यहां येरोपिय लोकतंद्र के सिध्धान्त को लागू नहीं किया जा सकता इसलिए मुस्लिम लोगों द्वारा भारत के अंदर एक मुस्लिम भारत के निर्मार की मांग बिलकुल जायज है उन्होंने आगे कहा मैं पंजाब, उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत, सिंध और बलुचिस्तान को एक रियासत के रूप में देखना चाहूँगा ये ब्रिटिश सामराज्य के अंदर हो या उसके बाहर लेकिन मुझे लगता है कि नौथ वेस्ट इंडियन मुस्लिम स्टेट का गठन ही मुसल्मानों का भविश्य होगा कम से कम उत्तर पश्चिम भारत के मुसल्मानों का ये पाकिस्तान के बिचार का जन्म है लेकिन ये कई सदियों से चले आ रहे तनाव का नतीजा है लेकिन सामपरदाइक तनावगा भारत के भविश्य पर बुरा असर पड़ेगा 1930 के दशक के दौरान भारत में बिटिश शासन से आजादी की मांग लगातार तेज होती गई इस पुरानी फिल्म में आप आजादी की लड़ाई का एक दुरलब नजारा देख सकते हैं ये आंदोलन बहुत जबरदस्थ है लेकिन इसे अपने भीतर ही गंभीर चनौतियों का सामना करना पड़ रहा है बिटिश लोगों ने भारतियों में फूट डाल कर शासन करने के लिए इनी धार्मिक और जातिय तनावों का फाइदा उठाया सितंबर 1932 गांधी जी ने उची और नीची जातियों के लिए अलग-अलग राजनीतिक प्रतिनिधित्व बनाने के बिटिश नीधी के बिरोध में अन्शन शुरू कर दिया इस फिल्म में आवाज साफ ना होने के बावजूद ये गांधी जी की सबिने अवग्या के दुरलव दृश्य है सन 1938 ब्रिटिश भारत के उत्री हिल स्टेशन ब्रिटिश राज के अफसर यहां छुट्टी मना रहे है ये साहिब वाले अपने रुद्वे से अच्छी तरह वाकिफ है उर्दू लफ्स साहिब कार्थ है सर या मिस्टर लेकिन ब्रिटिश राज में ये स्वामी या मालिक के उचे रुद्वे का प्रतीख है और इसका इस्तिमाल भारतिय लोग अंग्रेजों के लिए कर दे है साहिब लोग ऐशो आराम और खास सहुलियतों वाली जिन्दगी जीते है इन में से कुछ लोग बहुत अन्मने ढंग से भारता है जबकि कुछ लोग ब्रिटिन से भी ज्यादा भारत को अपना घर मानते है बीसमी सदी के शुरू के पच्चीस सालों के अंत में दुनिया एक बार फिर बदलने लगी है इस बार ब्रिटिश राज पर इसका प्रभाव निरनायक होगा दूर सौ वर्षों से ज्यादा समय से ब्रिटिन भारत पर राज कर रहा है दराज अब तक देश में चल रहे आंदोलनों के साथ साथ पहले विश्वियुद्ध से पैदा हुई मुश्किलों से भी लड़ने में काम्याब रहा है पहले विश्वियुद्ध के महज 20 साल बाद एक बार फिर जंग के बातल गिरने लगे एक बार फिर यूरोपिया देशों के गटबंधन की अगवाई के लिए प्रिटन को याद किया जाएगा इस बार ये लड़ाई एडॉल्फ हिटलर के जर्मन खत्रे के खिलाफ है ये लड़ाई पूरी दुनिया को चपेट में ले लेगी और किसी की भी कलपना से ज़्यादा तबाही मचाएगी दूसरे विश्वियुद में जंग का मैदान यूरोप, प्रशांत क्षेत्र, आफरिका, अमेरिका, जैपान, चीन, मिदल एस्ट और भारत तक पैल जाएगा ये दिहास में सबसे जान लिवा युद्धों में से एक होगा जिसमें पाँच से आठ करोड लोग मारे जाएंगे और इन में से जादातर लोग आम नागरिक होंगे नादसी फौज खत्म कर दी जाएगी और फासिजम पर हमला होगा जर्मनी और युरोक के काफी बड़े हिस्से का राजनीतिक नक्षा बदल जाएगा इस लड़ाई का बिटन के लोगों, उसके शेहरों और उसकी अर्थ विवस्था पर बहुत बुरा असर बड़ेगा ब्रिटन अपना पूरा ध्यान और अपने सभी संसाधनों को खुद को फिर से मजबूत करने में लगाएगा भारतिय लोगों के लिए दूसरा विश्वियुद आजादी के लिए जोर लगाने का एक अच्छा जर्या साबित होगा आजादी की इसकी मांग लगातार तेज और मस्बूत होती जाएगी दूसरे विश्वियुद के अंध तक दुनिया का नक्षा काफी हद तक बदल जाएगा आयन कर्टन पश्चिमी जगत को विभाजित कर देगा ताकतवर देशों का पतन हो जाएगा और उनकी जगे नए देश बन बेंगे दर्राज जैसी सामराज जवादी ताकतों का सूरज ढल जाएगा और फिर होगी एक नई सुबा